नमस्कार, मैं प्रिया। आज है 8 जनवरी। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। आम और खास सभी को करना होगा Covid-19 protocol का पालन। प्रवासी मजदूरों के लिए फिर से शुरू होगा कॉल सेंटर। Bihar के 5 आईएएस अधिकारियों को मिला प्रमोशन। Bihar में जमीन के दस्तावेजों की नकल निकालना होगा आसान। बिजली उपभोक्ताओं को कोरोना काल में मिलता रहेगा बिल। अब चले बढ़ते हैं Bihar की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। आम और खास सभी को करना होगा Covid-19 protocol का पालन। Bihar में Covid-19 के मामलों की स्थिति लगातार बढ़ती जा रही है। यही कारण है कि संक्रमण पर ब्रेक लगाने की प्रक्रिया में Bihar सरकार भी अब नजर आ रही है। हालांकि इन सबके बीच स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने साफ कर दिया है कि Covid-19 के इस माहौल में आम या खास जैसी कोई चीज नहीं होगी। कोई भी हो, हर किसी को Covid-19 guideline का पालन करना अनिवार्य होगा। इसके साथ ही बीते दिन मीडिया से बातचीत के दौरान उन्होंने साफ कहा है कि पिछले दो लहर का अनुभव थर्ड फेज में कारगर साबित हो रहा है। विभाग और सरकार ने कई एहतियातन कदम उठाए हैं। ऑक्सीजन प्लांट पूरी तरह से दुरुस्त है। अस्पतालों में इलाज की समुचित व्यवस्था की गई है। थर्ड फेज में काफी संख्या में डॉक्टरों का संक्रमित होना हालांकि चिंता का विषय है, लेकिन इससे डरने की जरूरत नहीं है। पहले और दूसरे में इसमें भी स्वास्थ्यकर्मी संक्रमित हो गए थे, इसके बावजूद स्वास्थ्य व्यवस्था को बहाल रखा गया था। Bihar में मिले Covid-19 के 3000 से ज्यादा मामले। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार Bihar में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर 3048 मामलों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद Bihar में एक्टिव मरीजों की संख्या 8,489 पर पहुंच गई है। इसके साथ ही अगर हम प्रभावित जिलों की बात करें तो अररिया में 28, अरवल में 26, औरंगाबाद में 33, बांका में 26, बेगूसराय में 95, भागलपुर में 62, भोजपुर में 70, बक्सर में 17, दरभंगा में 52, east Champaran में 27, गया में 293, गोपालगंज में 4, jamui में 46, jehanabad में 55, kaimur में 99, khagaria में 6, kishanganj में 31, lakhisarai में 7, madhepura में 5, madhubani में 56, munger में 23, Muzaffarpur में 130, nalanda में 76, nawada में 12, patna में 1314, purnea में 20, rohtas में 30, saharsa में 61, samastipur में 30, saran में 40, shiekhpura में 9, sheohar में 7, sitamarhi में 67, siwan में 22, supaul में 4, vaishali में 72, West Champaran में 28 मामलों की पुष्टि हुई है। इसके अलावा 56 ऐसे मामलों की पुष्टि हुई है जो दूसरे राज्य के हैं, लेकिन इनके सैंपल Bihar के अलग अलग जिलों में कलेक्ट किए गए हैं। इसके साथ ही बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर एक लाख चौरासी हजार सात सौ पचास सैंपल की जांच की गई। वहीं इस दौरान 342 मरीज ठीक होकर घर वापस लौटे हैं।
प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान IPR ने निकाली रिक्तियां। प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान में परियोजना वैज्ञानिक सहायक के कुल मिलाकर इक्यासी पद पर आवेदन की मांग की गई है। इन पदों के लिए अनुशासन की बात करें तो इसमें कंप्यूटर एप्लीकेशन, इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रॉनिक्स और संचार, इलेक्ट्रॉनिक्स और instrumentation, instrumentation, instrumentation and control, mechanical, भौतिकी शामिल है। इसके साथ ही इन पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो अभ्यर्थियों के पास प्रासंगिक विषय में डिग्री डिप्लोमा का होना अनिवार्य है। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार अंतिम तारीख सत्रह जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक आधिकारिक वेबसाइट www.ipr.res.in पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके साथ ही आप इन पदों से जुड़ी तमाम जानकारी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए यूआरएल से जाकर ले सकते हैं। हैंडलूम बुनकरों को सवा सवा लाख रुपए देगी नीतीश सरकार। Bihar में अब बुनकरों की मदद के लिए नीतीश सरकार आगे आई है, जिसके बाद अब बुनकरों का हैंडलूम बारिश और धूप में खराब नहीं होगा, क्योंकि Bihar सरकार ने अब निर्णय लिया है कि बुनकरों को वर्क शेड निर्माण के लिए एक दशमलव दो शून्य लाख रुपए की राशि दी जाएगी। जानकारी के अनुसार प्रारंभिक चरण में लोदीपुर क्लस्टर के बारह बुनकरों का चयन किया जाएगा। हालांकि इसके लिए बुनकरों को कुछ नियमों का पालन भी करना होगा, जिसके तहत इसके लिए उनके पास जमीन और हैंडलूम होना आवश्यक है। यहाँ के पैंसठ बुनकरों ने आवेदन दिया है, इसमें बारह का चयन उद्योग विभाग को करना है। ऐसे में विभाग के अधिकारियों को काफी माथापच्ची भी करनी पड़ रही है। इसको लेकर टेक्निकली सुपरवाइजर हेमंत कुमार ने बताया है कि लोदीपुर क्लस्टर के लिए नामित हो चुके हैंडलूम बुनकरों को वर्क शेड निर्माण के लिए जल्द ही राशि मिलेगी। प्रवासी मजदूरों के लिए फिर शुरू होगा कॉल सेंटर। देश भर में कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच श्रम संसाधन विभाग ने फिर से कॉल सेंटर शुरू करने का निर्णय ले लिया है। मिली जानकारी के अनुसार इस कॉल सेंटर पर Bihar से बाहर काम कर रहे मजदूरों को पूरी जानकारी दी जाएगी, जिसके तहत ही अब अगर लॉकडाउन या किसी अन्य कारण से मजदूर किसी भी राज्य में फंस जाते हैं तो उन्हें Bihar आने में सरकार मदद करेगी। कॉल सेंटर पर मिली जानकारी के हिसाब से राज्य सरकार संबंधित राज्यों से बातचीत भी करेगी। इससे पहले साल दो हज़ार बीस में सबसे पहले कॉल सेंटर शुरू किया गया था, जिसके बाद ही अब एक बार फिर से कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए श्रम संसाधन विभाग ने तय किया है कि पहली और दूसरी लहर की तरह कोरोना के मौजूदा मामले को देखते हुए वही व्यवस्था लागू की जाए। देश के प्रथम राष्ट्रपति की जन्मस्थली की बदहाली पर हाईकोर्ट में हुई सुनवाई। patna हाईकोर्ट ने बीते दिन भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की जन्मस्थली जीरादेई और वहां उनके स्मारक की दुर्दशा के मामले पर बीते दिन सुनवाई की। साथ ही केंद्र और Bihar सरकार को अगली सुनवाई में निश्चित रूप से हलफनामा करने का निर्देश दिया है। इसको लेकर चीफ जस्टिस संजय करोल की खंडपीठ ने विकास कुमार यादव द्वारा दायर जनहित याचिका पर सुनवाई की। इसके पहले हाईकोर्ट में अधिवक्ता निवेदिता निवरकार के अध्यक्षता में वकीलों को तीन सदस्यीय कमेटी गठित की गई थी। कोर्ट ने समिति को इन स्मारकों के हालात का जायजा लेकर रिपोर्ट करने का आदेश दिया था। पिछली सुनवाई में वकीलों की समिति ने कोर्ट के समक्ष अपनी रिपोर्ट रखी थी। वकीलों की कमेटी ने जीरादेई के डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के पुश्तैनी घर की जर्जर हालत, वहां बुनियादी सुविधाओं की कमी और विकास में पीछे रह जाने की बात कही थी। साथ ही असंतोषजनक स्थिति पर भी चिंता जताई है।
Bihar के अधिकांश भाग में छाए बादल। Bihar में ठंड के कहर के साथ ही बारिश की चिंता अब सताने लगी है, क्योंकि मौसम विज्ञान केंद्र patna के वैज्ञानिकों ने कहा है कि आज एक दो स्थानों पर कोहरे के साथ साथ हल्की बारिश होने की संभावना है, जिसके चलते एक से दो दिनों तक राज्य के कुछ हिस्सों में कोल्ड डे जैसी स्थिति हो सकती है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि Bihar में मौसम इन दिनों शुष्क बना हुआ है और सर्दी का सितम बढ़ता जा रहा है। ठंड की वजह से लोगों को कनकनी का एहसास भी हो रहा है। वहीं मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार Bihar के पश्चिमी हिस्सों के अलग अलग इलाके में शुक्रवार और रविवार को और दक्षिणी हिस्से में सोमवार को कोहरे के साथ हल्की बूंदाबांदी होने की संभावना है। ऐसे में प्रदेश के कई जिलों और शहरों में बारिश के कारण ठंड में इजाफा होने की संभावना जताई गई है। Bihar से नेपाल तक की ट्रेन सफर का मॉक ड्रिल हुआ शुरू। जल्द ही Bihar से नेपाल तक की रेल सेवा शुरू होने वाली है, जिसकी जानकारी कुछ दिनों पहले ही हमने आपको दी थी। वहीं इस रेल सेवा के और ज्यादा ही और जल्द ही पूरा होने की उम्मीद भी अब और ज्यादा बढ़ गई है, क्योंकि बीते दिन कई महीनों से नेपाल के इनरवा स्टेशन पर खड़ी सवारी गाड़ी को जयनगर रेलवे स्टेशन लाया गया और गाड़ी में डीजल भरने के अभियान का मॉक ड्रिल किया गया। नेपाल रेलवे की तरफ से ट्रेन परिचालन को लेकर अनुबंधित किए गए कोंकण रेलवे के पंद्रह कर्मियों द्वारा इस मॉक ड्रिल की प्रक्रिया को किया जा रहा है। इसके साथ ही रेलवे के कर्मी एनके वर्मा ने इस बात की जानकारी दी है। साथ ही बताया है कि इस रेलखंड के स्टेशन और हॉल्ट पर ट्रेनों को ले जाकर तकनीक से जुड़े कार्यों को चेक किया जाएगा और व्याप्त खामियों को दूर किया जाएगा। जल्द ही नेपाल रेलवे की तरफ से बाहर किए गए रेल कर्मियों को भी इस अभियान से जोड़ा जाएगा। Bihar के पांच आईएएस अधिकारियों को मिला प्रमोशन। Bihar के प्रशासनिक गलियारे से बड़ी जानकारी निकल करके सामने आई है, जिसके तहत बीते दिन राज्य सरकार ने पांच आईएएस अधिकारियों को प्रमोशन दे दिया है। इन सभी को वेतनमान और ग्रेड के हिसाब से परफॉर्मा प्रोन्नति दी गई है। प्रमोशन पाने वाले अधिकारियों में दो हज़ार नौ बैच के आईएएस अधिकारी साकेत कुमार, दो हज़ार नौ बैच के आईएएस अधिकारी मनोज कुमार सिंह और इसी बैच के आईएएस अधिकारी रमन कुमार शामिल है। इन तीनों अधिकारी को फिलहाल केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर भेजा गया है। इसके अलावा दो हज़ार छह बैच के आईएएस अधिकारी आदेश तितरमारी जो केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर हैं, उन्हें भी प्रोन्नति दे दी गई है। साथ ही साथ इसी बैच की आईएएस अधिकारी अश्विनी दत्तात्रेय ठाकरे को भी प्रोन्नति का लाभ दिया गया है। तेज प्रताप यादव के विधानसभा क्षेत्र के विधायक प्रतिनिधि बनी विभा देवी। samastipur के हसनपुर विधानसभा के विधायक और राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे तेज प्रताप यादव ने अपने विधानसभा क्षेत्र के अपने विधायक प्रतिनिधि के रूप में विभा देवी को नियुक्त कर दिया है, जिसका फैसला उन्होंने बीते दिन लिया। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, विभा देवी राजेंद्र विभा देवी राजद पार्टी की नेत्री है, साथ ही वो samastipur के बिथीन की रहने वाली है। इसको लेकर बीते दिन तेज प्रताप यादव ने एक ट्वीट भी जारी किया है, जिसमें उन्होंने लिखा कि हसनपुर विधानसभा क्षेत्र की बिथान की रहने वाली राजद नेत्री श्रीमती विभा देवी जी को अपने विधायक प्रतिनिधि के रूप में नियुक्त करता हूं। आशा करता हूं कि विधायक प्रतिनिधि के रूप में नियुक्त श्रीमती विभा देवी जी जनता के प्रति अपने कर्तव्य कर्तव्यों का पालन पूरी निष्ठा से करेंगी।
Bihar police ने साल 2022 में शुरू किया ऑपरेशन प्रहार। Bihar में इन दिनों ऑपरेशन प्रहार जोर शोर से चलाया जा रहा है, जिसके तहत Bihar को अपराध मुक्त बनाने की कल्पना साकार करने के लिए Bihar Police लगातार जुटी हुई है, जिसकी शुरुआत इसी साल की गई है। इसका मुख्य मकसद राज्य में अपराध की घटनाओं पर नकेल कसना और शराबबंदी को सफल बनाना है। सबसे अहम बात यह है कि Bihar Police के इस अभियान का असर नए साल के पहले पांच दिनों में ही दिखने लगा है। पुलिस मुख्यालय की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार राज्य में गंभीर आपराधिक मामलों में फरार अपराधियों की गिरफ्तारी के लिए ऑपरेशन प्रहार शुरू हुआ। एक से पांच जनवरी के बीच राज्य के अलग अलग जिलों में इसके तहत कई लोगों की गिरफ्तारी भी हुई है। वहीं शराबबंदी के तहत चलाए जा रहे अभियान के तहत सात हजार एक सौ चौवालीस लीटर देसी और बारह हजार चार सौ सत्ताईस लीटर विदेशी शराब जब्त किए गए हैं। सीएम नीतीश के सचिव अनुपम कुमार की रिपोर्ट आई पॉजिटिव। Bihar में Covid-19 के मामलों में लगातार बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। तीसरी लहर आने के साथ ही कई राजनेता भी इसकी चपेट में आ गए हैं। इसी कड़ी में अब Covid-19 वीआईपी इलाकों में भी तेजी से अपने पांव पसार रही है। मुख्यमंत्री आवास में तीसरी लहर में बड़ी संख्या में सुरक्षाकर्मी और कर्मचारी पॉजिटिव पाए गए थे और अब मुख्यमंत्री के सचिव अनुपम कुमार की भी Covid-19 रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। हालांकि ये पहली बार नहीं है जब अनुपम कुमार की Covid-19 रिपोर्ट पॉजिटिव पाई गई है। इससे पहले भी दोनों लहर में वो संक्रमित हो गए थे। खबरों की माने तो इस बार उनका पूरा परिवार ही Covid-19 से संक्रमित है। एक तरफ मुख्यमंत्री के आवास में कई लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है, तो वहीं Bihar के दोनों उप मुख्यमंत्री और उनके आवास पर कई लोग भी पॉजिटिव पाए गए हैं। राजभवन में भी कई लोगों के पॉजिटिव होने की सूचना है। Bihar में जमीन के दस्तावेजों की नकल निकालना होगा आसान। Bihar के आम लोगों को ऑनलाइन नकल प्राप्त करने की सुविधा जल्द ही मिलने वाली है। Bihar में जमीन के दस्तावेजों की नकल निकालना होगा आसान। Bihar के आम लोगों को ऑनलाइन नकल प्राप्त करने की सुविधा जल्द ही मिलने वाली है। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग का भू अभिलेख और परिमाप निदेशालय जल्द ही यह सुविधा आम लोगों को देने जा रहा है। फिलहाल यह सुविधा दाखिल खारिज से संबंधित ऑनलाइन उपलब्ध सभी प्रकार के अभिलेखों पर लागू होगी। भू अभिलेख और परिमाप निदेशालय की तरफ से डिजिटल हस्ताक्षरित नकल की मान्यता के लिए एक प्रस्ताव कैबिनेट के अनुमोदन के पास भेजा जा रहा है। भू अभिलेख और परिमाप निदेशक जय सिंह ने इसको लेकर सारी जानकारी साझा कर दी है। साथ ही उम्मीद जताई है कि मार्च महीने तक आम लोगों को यह सुविधा उपलब्ध हो जाएगी। जय सिंह की माने तो अंचल अभिलेख भवनों के निकट के भविष्य में सोलह प्रकार के राजस्व दस्तावेजों को आम लोगों को उपलब्ध करवाया जाना है। सभी अभिलेख डीएमएस यानी कि डॉक्यूमेंट मैनेजमेंट सिस्टम के तहत संधारित किए जा रहे हैं। बिजली उपभोक्ताओं को कोरोना काल में मिलता रहेगा बिल। Bihar में कोरोना के मामलों में लगातार वृद्धि हो रही है, जिसके बाद से ही Bihar के कई बिजली उपभोक्ताओं को उनके बिजली बिल को लेकर संशय की स्थिति बनी हुई थी। लेकिन अब बिजली उपभोक्ताओं को इस बार कोरोना काल में भी बिजली बिल मिलता रहेगा, क्योंकि पेसू उसके लिए अभी से तैयारी तेज कर चुका है। खबरों की माने तो योजना के अनुसार घर के अंदर लगे मीटरों को बाहर लगाया जाएगा। इससे यह फायदा होगा कि मीटर रीडर को घर में जाने की जरूरत नहीं होगी। साल कोरोना संक्रमण के बीच बिलिंग में समस्या आई थी। दो महीने बिलिंग कार्य प्रभावित रहा था। इसको लेकर पेसू को बिलिंग का लक्ष्य पंचानवे फीसदी दिया गया है।
Bihar विधानसभा 16 जनवरी तक बंद। Bihar में Covid-19 के बढ़ते मामलों को देखते हुए साथ ही Bihar विधानसभा में कई लोगों की कोविड रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद विधानसभा परिसर को 16 जनवरी तक बंद करने का आदेश जारी किया गया है। स्पीकर विजय कुमार सिन्हा ने बीते दिन इस बात की जानकारी दी है। उन्होंने कहा है कि राज्य में पिछले एक सप्ताह के दौरान हर दिन Covid-19 के मामलों में वृद्धि हुई है। यहां तक कि Bihar के दोनों उप मुख्यमंत्री सहित कई मंत्री और विधायक भी Covid-19 पॉजिटिव हो चुके हैं। संक्रमण के बढ़ते खतरे को देखते हुए Bihar विधानसभा को सोलह जनवरी तक बंद करने का निर्णय लिया गया है। इस दौरान Bihar विधानसभा का ऑफिस बंद रहेगा। हालांकि कर्मचारियों को मुख्यालय में मौजूद रहने का निर्देश दिया गया है ताकि जरूरी काम होने पर उन्हें बुलाया जा सके। वाराणसी हावड़ा बुलेट ट्रेन का बदला रूट। बुलेट ट्रेन हमारे देश के लिए बहुत बड़ा सपना है, जिसके पूरा होने की आस अब और ज्यादा मजबूत होती दिखाई दे रही है, क्योंकि रेलवे ने देश के कई रूटों पर हाई स्पीड रेल कॉरिडोर बनाने की योजना तैयार की है, जिसमें वाराणसी हावड़ा का रूट भी शामिल है। इस रूट पर रेलवे ट्रैक तैयार करने के लिए सर्वे का काम अब लगभग खत्म होने को है, जो कि Bihar के लिए भी अच्छी खबर है, क्योंकि हाई स्पीड रेल यानी बुलेट ट्रेन का रूट उत्तर प्रदेश, Bihar, झारखंड और पश्चिम बंगाल के प्रमुख शहरों को आपस में जोड़ेगा। इसको लेकर वाराणसी नई दिल्ली के हाई स्पीड रेल का सर्वे पहले ही पूरा हो चुका है और उसका प्रोजेक्ट अलग है। इन दोनों योजनाओं के पूरा होने पर हावड़ा से दिल्ली का सफर चंद घंटों में पूरा हो सकेगा। रेलवे के इस प्रोजेक्ट पर आधिकारिक स्तर से अभी बहुत आधिकारिक जानकारी पब्लिक डोमेन में नहीं दी गई है। इसके चलते कई तरह के कयास और भ्रम लोगों के बीच पैदा हो रहे हैं। Valmiki tiger reserve में जंगल सफारी संग इतिहास से भी रूबरू हो सकेंगे पर्यटक। Valmiki tiger reserve में बाघों को देखने का रोमांच होता है, लेकिन जल्द ही यहां आने वाले पर्यटकों के पास ऐतिहासिक स्थलों को निहारने और इतिहास के पन्नों में झांकने का भी मौका होगा। इसमें कुछ बौद्ध काल तो कुछ मुगल काल से जुड़े स्थल हैं, कई प्राकृतिक स्थल भी हैं। इन स्थलों का भ्रमण पर्यटक आसानी से कर सकेंगे। इसके प्रयास में Bihar का पर्यटन विभाग जुट गया है। इससे पर्यटकों की संख्या बढ़ने के साथ रोजगार के अवसर भी मिलने लगेंगे। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि Bihar के पश्चिम चंपारण स्थित वीटीआर के निकट ऐतिहासिक दृष्टि से महत्वपूर्ण कई प्रमुख स्थल है। इनके इतिहास को खंगालने के साथ ही चिन्हित कर टूरिस्ट मैप से जोड़ा जाएगा। यहाँ के बावन कड़ी दरुआबारी के कल्चरल कैंप के रूप में इसे विकसित किया जाना है। यहाँ की संस्कृति के बारे में लोगों को जानकारी उपलब्ध करवाई जाएगी। भोजपुरी सेंसेशन अक्षरा सिंह अब करेंगी टिप्स और सारेगामा म्यूजिक के लिए एल्बम। बॉलीवुड रैपर बादशाह के चार्टबस्टर गाना पानी पानी के भोजपुरी संस्करण में धूम मचाने के बाद स्टनिंग अक्षरा सिंह अब मशहूर म्यूजिक कंपनी टिप्स और सारेगामा म्यूजिक के लिए एल्बम करने वाली हैं। ये हम इसलिए कह रहे हैं कि अक्षरा सिंह ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट से टिप्स के ऑनर गिरीश कुमार और सारेगामा म्यूजिक के सीएमडी विक्रम मेहरा के साथ वाली फोटो पोस्ट की है और अब तेजी से ये वायरल भी हो रही है। अक्षरा की इस मुलाकात को जानकार मान रहे हैं कि जल्द ही वो इस बैनर में काम करती नजर आएंगे। वहीं अक्षरा ने इस मुलाकात को लेकर खुशी जाहिर की है, जो इस बात का संकेत भी है कि अक्षरा सिंह की यह मुलाकात बेहद खास रही। Bihar के सियासी गलियारे में लगातार बढ़ रहे हैं कोरोना के मामले।
Bihar में Covid-19 की रफ्तार बेकाबू होती जा रही है। दिन प्रतिदिन मामलों में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। वहीं इस बार Bihar के सियासी गलियारे में भी संक्रमण तेजी से फैल रहा है। अब तक जदयू और भाजपा के कई मंत्रियों के Covid-19 पॉजिटिव पाए जाने के बाद संक्रमण कांग्रेस में भी फैलने लगा है। Bihar कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष मदन मोहन झा की Covid-19 रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। ट्विटर के माध्यम से उन्होंने इस बात की जानकारी दी है, जिसके बाद उन्होंने खुद को आइसोलेट कर लिया है। मदन मोहन झा ने ट्वीट कर लिखा है कि मेरा Covid-19 टेस्ट रिपोर्ट पॉजिटिव आया है। वहीं राज्य कैबिनेट में शामिल उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन भी अब Covid-19 की चपेट में आ गए हैं। राज्य कैबिनेट में शामिल उद्योग मंत्री ने खुद ट्वीट करके इस बात की जानकारी दी है, जिसके तहत उन्होंने बताया है कि उनकी जांच रिपोर्ट पॉजिटिव आई है और उनके संपर्क में आने वाले सभी लोगों को अपनी कोरोना जांच करा लेनी चाहिए। हम नीतीश के साथ हैं, लेकिन उनमें हिम्मत नहीं। Bihar में जातीय जनगणना पर सियासत तेज है। इसी मुद्दे को लेकर जहां बीते दिन राजद की तरफ से सीएम नीतीश को बड़ा ऑफर दिया गया, वहीं अब तेजस्वी यादव ने बीते दिन मीडिया से बातचीत के दौरान मुख्यमंत्री Nitish Kumar में हिम्मत नहीं होने की बात कही है। इसको लेकर तेजस्वी ने साफ कहा कि खरमास के बाद खेला होगा या नहीं, यह तो जनता तय करेगी, लेकिन हमने तो मुख्यमंत्री Nitish Kumar को बोल दिया है कि जातिगत जनगणना पर उनके साथ है। Nitish Kumar ने हिम, में हिम्मत नहीं है, हम तो साथ देने के लिए तैयार ही है। अगर वो थोड़ी सी हिम्मत करे तो जातिगत जनगणना Bihar में करवाई जा सकती है। भाजपा ने जातीय जनगणना के मुद्दे पर साथ नहीं देने का किया ऐलान। Bihar में जातीय जनगणना पर सियासत कितनी तेज है, हर दिन आ रही खबरों को देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं। जहां एक तरफ राजद जदयू को खुला ऑफर दे रही है, तो वहीं दूसरी तरफ भाजपा भी अपनी जिद पर अड़ी है। और अब तो भाजपा ने एकदम साफ कर दिया है कि जातीय जनगणना के मुद्दे पर वो जदयू के साथ नहीं है, जिसके तहत नीतीश कैबिनेट में मंत्री नीरज कुमार बबलू ने साफ कर दिया है कि जदयू का एजेंडा जातीय जनगणना हो सकता है, लेकिन भाजपा का एजेंडा जनसंख्या नियंत्रण है। भले ही हम सरकार के साथ साथ हैं, लेकिन हमारा एजेंडा अलग अलग है। भाजपा नेता ने कहा कि एनडीए में विचारधारा और एजेंडा चलाने की स्वतंत्रता है। Nitish Kumar के भी हमारे नेता है। एनडीए के सभी नेता और मंत्री उनकी बात मानते हैं, लेकिन सभी पार्टियों की विचारधारा अलग अलग है। वहीं राजद के आरोपों पर भाजपा नेता ने कहा कि वो जो सपना देख रहे हैं वो कभी पूरा नहीं होगा। बेरोजगारी हटाओ यात्रा की तैयारी जारी। भले ही Covid-19 की तीसरी लहर के मद्देनजर बेरोजगारी हटाओ यात्रा को थोड़े समय के लिए स्थगित कर दिया गया हो, लेकिन तेजस्वी यादव अपनी तरफ से तैयारियों को तेज करते दिखाई दे रहे हैं। यही कारण है कि राबड़ी देवी के सरकारी आवास 10 सर्कुलर रोड पर नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव हर दिन अलग अलग जिलों से आए पार्टी नेताओं और पदाधिकारियों से मिल रहे हैं। पार्टी से जुड़े सूत्रों ने बताया है कि हर दिन अलग अलग जिलों की बैठक हो रही है और बेरोजगारी हटाओ यात्रा का जिलावार कार्यक्रम बनाया जा रहा है। जानकारी के मुताबिक Covid-19 protocol के तहत राज्य में पाबंदियां समाप्त होने के बाद तेजस्वी हर जिले में बेरोजगारी हटाओ यात्रा करेंगे और यही वजह है कि सभी जिलों में आयोजन स्थल और आयोजन संबंधी अन्य बातों पर चर्चा हो रही है। हालांकि इन सबके बीच खबर तो ये भी आ रही है कि तेजस्वी यादव सोमवार को दिल्ली जा सकते हैं। फिलहाल उन्हें अपने पासपोर्ट का इंतजार है। पासपोर्ट मिलने के बाद वो दिल्ली जा सकते हैं।
Covid-19 के बढ़ते मामलों के साथ ही एक्शन में आए पप्पू यादव। जा प्रमुख पप्पू यादव को आपातकालीन स्थिति का मसीहा कहा जाता है, क्योंकि जब भी कोई आपातकालीन स्थिति Bihar पर आई है, मसीहा बनकर पप्पू यादव अक्सर लोगों की सेवा में नजर आते हैं। इसी कड़ी में Covid-19 के बढ़ रहे मामलों के बीच पप्पू यादव अस्पताल में पहुंचकर लोगों का हालचाल देख रहे हैं। बीते दिन पप्पू यादव patna के एनएमसीएच पहुंचे और वो भर्ती मरीजों का हालचाल लेने पहुंचे। इतना ही नहीं, इस दौरान वो एक एक बेड पर गए और सभी से हालचाल पूछा। उन्होंने कहा कि घबराने की जरूरत नहीं है, पप्पू यादव है जो कि जब भी जरूरत पड़े बस एक कॉल कर देना है। एनएमसीएच में घूमने के बाद पप्पू यादव ने पत्रकारों से बात करते हुए सरकार पर भी जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि Covid-19 क्या है, इससे ज्यादा तो लोग अन्य बीमारी से हर दिन जान गंवा रहे हैं। परेशान होने की जरूरत नहीं है, बस लोगों को सतर्क रहने की जरूरत है। मांझी की पार्टी ने लालू यादव के विधायकों को बताया एनडीए के संपर्क में। Bihar में इन दिनों खरमास के बाद खेला होने की बात लगातार चर्चा का विषय बनी हुई है। इसी बीच विपक्ष तो इस मुद्दे पर आवाज उठाई रही है। अब जीतन राम मांझी की पार्टी ने भी ऐसा ही कुछ संकेत दिया है, जिसके तहत जीतन राम मांझी पार्टी की तरफ से प्रवक्ता दानिश रिजवान ने कहा है कि लालू यादव के कई विधायक एनडीए समर्थित दलों के संपर्क में है। हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के प्रवक्ता दानिश रिजवान ने साफ दावा किया है कि राजद के कई विधायक एनडीए के संपर्क में है और पार्टी को डर है कि खरमास के बाद उनके विधायक एनडीए के दलों के साथ न चले जाए। यही कारण है कि अपने विधायकों को गोलबंद करने के लिए जगदानंद सिंह सरकार के साथ होने की बात कर रहे हैं। अगर राजद के प्रदेश अध्यक्ष को लगता है कि मुख्यमंत्री अच्छा काम कर रहे हैं तो साथ जरूर दे। भारतीय क्रिकेट बोर्ड के पास पहुंचा कोरोना। भारत में Covid-19 के मामलों में एक बार फिर से तेजी देखने को मिल रही है। इसी बीच तीसरी लहर की चपेट में अब तो कई लोगों के आने की जानकारी भी धीरे धीरे निकल करके सामने आई है, जिसमें भी अब भारतीय क्रिकेट पर भी Covid-19 का साया मंडराने लगा है, क्योंकि वानखेड़े स्टेडियम परिसर में एक बिल्डिंग है जिसमें भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड और मुंबई क्रिकेट एसोसिएशन का ऑफिस है। इसी बिल्डिंग में एमसीए के पंद्रह और बीसीसीआई के तीन कर्मचारी Covid-19 पॉजिटिव पाए गए हैं, जिसके बाद एमसीए के ऑफिस को तीन दिनों के लिए बंद कर दिया गया है। इसको लेकर एमसीए की तरफ से सचिव संजय नाइक ने अपेक्स काउंसिल को Covid-19 केस के बारे में जानकारी दी और ऑफिस को बंद करने के बारे में बताया है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है विजय घायल, अनुपम यादव, लक्ष्मण कुमार, मुकेश कुमार, कुंदन साजवान, विवेक रंजन, पप्पू कुशवाहा, नंदी कुमारी, रोहित कुमार प्रजापति, संजीव कुमार, अनवर करीम खान। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार बढ़ते ठंड को देखते हुए आपके जिले में प्रशासन की तरफ से उपयुक्त कदम उठाए जा रहे हैं या नहीं, अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।